आज फिर से हम लोग रेडी हैं एक और डेट फ्री कंपनी के साथ, जहां आप देखेंगे कंपनी के पास कैश भी अच्छे नंबर्स में अवेलेबल है, जो है 99.43 करोड़ के आसपास। तो एक तो अच्छी चीज़ हमें नज़र आ ही चुकी है कंपनी के ऊपर कि आपकी ये कंपनी डेट फ्री भी है और कंपनी आपके अच्छा खासा कैश भी होल्ड करके रख रही है। नेक्स्ट यहाँ बात करें रिटर्न, तो रिटर्न भी जो रहे हैं आपके हर एक टाइम फ्रेम पे काफ़ी अच्छे रिटर्न नज़र आए हैं, चाहे वो आपके वन ईयर में हो या फिर थ्री ईयर में हो। That means अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए भी होल्ड करें या एटलीस्ट आप मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें, तब भी आपके लिए इसने काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दिया अपने शेयर होल्डर्स को। तो उसके बेसिस पे भी आप आगे इस शेयर में जा सकते हैं। बाकी जब हम लोग कंपनी का नाम बताएंगे तो होपफुली आप लोगों के पास, मतलब मैक्सिमम लोगों के पास ये शेयर ज़रूर उनके पोर्टफोलियो में होने वाला है। नेक्स्ट बात करें यहाँ पे वैल्यूएशन के ऊपर, तो जो भी चीज़ें आप नज़र डाल रहे हैं काफ़ी बेहतरीन नज़र आ रहे हैं, जैसे कि डिविडेंड यील्ड 1.38% के आसपास है, जो आप कह सकते हैं कि अच्छा आपको यहाँ पे डिविडेंड प्रोवाइड करती हुई नज़र आती है कंपनी। ईपीएस भी आपकी काफ़ी बेहतरीन नज़र आ रहे हैं, जो कि है 69.01 के आसपास। तो कहीं ना कहीं इनके ईपीएस और डिविडेंड यील्ड हमें अच्छे नज़र आए। वहीं इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी में आप कंपेयर करें तो ये एक बेहतरीन कंपनी होने के बावजूद आपको इसके स्टॉक पी जो नज़र आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री पी से नीचे ही देखने को मिल रहे हैं। That means ये शेयर आपके अंडर वैल्यूड प्राइस पे मिलने वाला शेयर है। अब बढ़ेंगे हम लोग वीडियो में आगे की तरफ और डिस्कस करेंगे आज के कंपनी के ऊपर, और साथ ही साथ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस लेके आते हैं हम आप सभी के लिए डेली बेसिस पे। तो आज की जो कंपनी है वो है आपके क्रिसिल लिमिटेड। तो मोस्ट ऑफ द लोग जानते होंगे इस कंपनी के बारे में कि ये कंपनी करती क्या है, बट जो नहीं जानते हैं उनके लिए यहाँ पे हम लोग बताते हैं कि ये एक ग्लोबल डाइवर्सिफाइड एनालिटिकल कंपनी है, जो कि आपके rating, research, risk and policy, साथ ही साथ एडवाइजरी सर्विसेज के ऊपर काम करते हुए नजर आते हैं। तो ये एक तरीके से इंडिया की लीडिंग रेटिंग एजेंसी के तौर पे आपको काम करती हुई नजर आ रही है, जो कि प्रोवाइड करते हैं high end research to large bank और साथ ही साथ लीडिंग कॉरपोरेशंस को। वहीं अगर देखें यहाँ पे रेटिंग बिजनेस तो 28% जो रेवेन्यू है ये यहीं से इनके जनरेट होता है। कंपनी अगर हम लोग देखें, the company is a subsidiary of किसके, S and P global I N C. तो ये कंपनी एस एंड पी ग्लोबल की सब्सिडरी के तौर पे आपको काम करती हुई नजर आ रही है। प्रेजेंटली जो एस एंड पी ग्लोबल है वो होल्ड करते हैं अराउंड 67% का स्टेक इस कंपनी में। It is a leading independent research house, साथ ही साथ इंडियाज मोस्ट क्रेडिबल प्रोवाइडर रहे हैं of economy and industry research. अब यहाँ पे रिसर्च बिजनेस की बात करते हैं तो 65% जो इनके रेवेन्यूज़ हैं वो रिसर्च बिजनेस से आते हैं, और बाकी आपने जो देखे थे रेटिंग बिजनेस से 28% का रेवेन्यू जनरेट होता हुआ यहाँ नज़र आ रहा होगा। उसके बाद कंपनी की बात करें तो ये अराउंड 77 सेक्टर्स को कवर करते हुए आपके 1200 इंडियन एंड ग्लोबल क्लाइंट्स तक इनके प्रेजेंस रहे हैं, पहुंच रहे हैं, इंक्लूड Ninety percent of India's banking industry और साथ ही साथ आप देखेंगे fifteen of top twenty five domestic companies जो है या फिर ऑल डोमेस्टिक म्यूचुअल फंड है या फिर लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, इन सब के ऊपर ये काम करते हुए आपको दिखते हैं। And and fourth of the world's leading consulting firm. तो जहाँ पे ये इंडिया में आपके लीडिंग आपके रे, रेटिंग एजेंसी के तौर पे काम करते हुए नजर आ रहे हैं, वहीं अगर हम लोग वर्ल्ड बेसिस पे बात करें तो ये फोर, फोर्थ नंबर पे आपको एज अ लीडर नजर आते हैं। तो यहाँ पे आपने देखा किस तरीके से 77 सेक्टर्स पे इनका फोकस बना हुआ है, इनके इतने अच्छे खासे ग्लोबल बेसिस पे और इंडियन बेसिस पे क्लाइंट भी नज़र आ रहे हैं। वहीं इनके जो डोमेस्टिक कंपनीज है या फिर म्यूचुअल फंड हो, लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज हो, सभी के साथ इन्होंने अपनी टाई अप की हुई है और सभी को ये अपने सर्विसेज प्रोवाइड करते हुए आपको नज़र आते हैं। तो आप खुद भी सोच सकते हैं कि कितनी बड़ी और कितनी अच्छी कंपनी है ये एक तरीके से। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें, the company provide high end risk analytics and research services. तो यहाँ पे आपको एनालिटिक्स के साथ साथ रिसर्च सर्विसेज प्रोवाइड करते हुए नजर आ, आते हैं, जो इनके 140 ग्लोबल और रीजनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उनको। साथ ही साथ इट सर्व्स लीडिंग इन्वेस्टमेंट और कमर्शियल बैंक्स, साथ ही प्राइवेट इक्विटी प्लेयर रहे हैं, hedge fund and asset management and insurance companies globally and has centre कहाँ कहाँ पे इनके centres, Argentina, China, Poland, London, Melbourne, Sydney and New York, जहाँ से ये अपने जो क्लाइंट्स हैं उनको हर एक टाइम जोन में हर एक लैंग्वेज के साथ आपको सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, चाहे वो आपके, ये आपके लीडिंग इन्वेस्टमेंट हो या इन्वेस्टर्स हो या फिर कमर्शियल बैंक्स हो या फिर कोई प्राइवेट इक्विटी प्लेयर हो या फिर जो फंड हेज फंड वगैरह प्रोवाइड करते हैं चाहे वो हो, तो हर एक जगह पे इनके क्लाइंट फैले हुए हैं, हर एक जगह पे आपको ये अपने क्लाइंट को सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं। वहीं अगर बात करें Greenwich was acquired in 2020, तो ग्रीनविच को भी इन्होंने एक्वायर किया था इन 2020 और अभी and is now hundred percent subsidiary of CRISIL. तो आज के दिन में ये जो ग्रीनविच कंपनी है वो 100% uh, इनका स्टेक जो है वो क्रिसिल के पास आपको नजर आएगा। उसके साथ ही ये जो कंपनी थी ये प्रोवाइड करती थी data analytics and insight to the financial services industry. तो यहाँ पे ये आपको अपने सर्विसेज किस तरीके से प्रोवाइड करते हुए नजर आते थे, थ्रू डेटा एनालिटिक्स और इनसाइट्स वगैरह प्रोवाइड करते थे जितने भी फाइनेंशियल सर्विस इंडस्ट्री हैं उनको। साथ ही साथ ये स्पेशलाइज थे in providing high valued data और एक्शनेबल जो रिकमेंडेशंस हुआ करते थे वो देते थे, ताकि इनके जो बिजनेस रिजल्ट्स हैं इनके क्लाइंट के वो अच्छे तरीके से इम्प्रूव हो सके, ताकि जो भी मार्केट में ये रिसर्च करके देते हैं उसके बेसिस पे इनके क्लाइंट के जो प्रोडक्ट्स हैं या फिर क्लाइंट के जो बिजनेस है उनमें अच्छा खासा एक इम्प्रूवमेंट हो सके, क्वालिटी उसमें एड ऑन हो सके। तो इस तरीके से ये बाकी अपने क्लाइंट के सर्विसेज में या फिर अपने बाकी क्लाइंट को इस तरीके से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं कि उनके लिए काफ़ी अच्छा खासा एक बेनिफिशियल हो चुका है यहाँ पे। नेक्स्ट बात करते हैं इनके जो रेवेन्यू ब्रेकअप है उसके ऊपर। तो यहाँ पर नॉर्थ अमेरिका से 41 परसेंट के आसपास का रेवेन्यू जनरेट होता हुआ नजर आता है। इंडिया की बात करें 28 परसेंट, यूरोप से इनको 23 परसेंट और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड की बात करेंगे तो 8 परसेंट के आसपास यहाँ से भी रेवेन्यू जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। वहीं इनके जो वर्क फोर्स एम्प्लॉयड है इनके साथ, सो मोस्ट ऑफ द जो एम्प्लॉयज़ हैं इनके कंपनी में, इनके ऑर्गेनाइजेशन में, वो अराउंड 86 परसेंट एम्प्लॉयज़ इंडिया से हैं। वहीं 7 परसेंट अमेरिका और 4 परसेंट यूरोप से, 2 परसेंट की बात करें एपेक एंड 1 परसेंट यूएई से। तो यहाँ पे आपको जो most of the customers sorry most of the जो एम्प्लॉयज़ हैं जो इनके साथ जुड़े हुए हैं ऑलरेडी, चाहे वो पास्ट की बात हो, प्रेजेंट की बात हो या फिर आगे आने वाले टाइम की बात हो, तो मोस्ट ऑफ द आपको जो इनके एम्प्लॉयज़ हैं यहीं से, इंडिया से ही आपको नज़र आएंगे। साथ ही बात करते हैं इसके क्वार्टरली बेसिस के रिजल्ट्स के ऊपर, जहां आप देखेंगे क्वार्टर बेसिस पे कंपनी अच्छा परफॉर्म करती हुई नहीं दिखी है, क्योंकि इनके जो सेल्स के नंबर्स हैं उनमें आपको एक अच्छा खासा गिरावट देखने को मिल रहा है। जहां ये 706 करोड़ के आसपास का दिसंबर 21 में इन्होंने नंबर्स बनाए थे, वहीं इन्होंने मार्च 22 की बात करें तो 595, तो यहाँ आपको एक गिरावट नजर आ रहे होंगे। वहीं अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो दोनों में ही आपको थोड़े डिप नजर आए हैं in comparison to previous quarter. तो यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट जो रहे हैं वो उतने अच्छे बिल्कुल भी नहीं रहे हैं। अब उसके बाद बात करें अगर यहाँ पे हम लोग ईयरली बेसिस के जो रिजल्ट्स हैं, यहाँ पे आपको हर एक पैरामीटर में बढ़ोतरी देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो सेल्स की बात कर रहे हो हम लोग, चाहे फिर ऑपरेटिंग प्रॉफिट में नज़र डालें, चाहे फिर हम लोग नेट प्रॉफिट की तरफ देखें, तो हर एक में आपको यहाँ जंप नजर आए हैं। तो कंपनी ईयरली बेसिस पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती हुई आपको नजर आई है। The next one is sales and profit growth percentage. तो जिस तरीके से आपको प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज में एक अच्छा खासा जंप नज़र आया है, जहां पे 20 परसेंट से ये सीधा आपको 186 परसेंट के तरफ आपको बढ़ते हुए दिखे हैं। वहीं इनकम ग्रोथ परसेंटेज की बात करें तो माइनस फोर से ये आपके सीधा एट परसेंट एटीन परसेंट के आसपास नज़र आ रहे हैं। तो जहां ये पाँच साल में माइनस टू थे, उसके बाद माइनस फोर थे और गिर, गिरते हुए आपको दिखे, उसके बाद वहाँ से लगातार आपके जो इसमें भी जंप आपको देखने को मिले हैं। बहुत बेहतरीन तो नहीं कहेंगे, बट हाँ ठीक ठाक से इसमें भी परसेंटेज में आपको जंप नज़र आया है। The next one is R O E and R O C, जो कि आपके काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे दोनों ही परसेंटेज देखने को मिले हैं। पाँच साल और तीन साल के मुकाबले आपको लगातार इसमें बढ़ोतरी देखने को मिल रहे हैं, चाहे हम लोग पिछले पाँच साल से कंपेयर करें तीन साल को और तीन साल को कंपेयर करें अगर हम लोग एक साल से, तो यहाँ काफ़ी अच्छा खासा इनका R O E and R O C E percentage भी है, जो चीज़ें यहाँ पे अच्छी तरीके से हमें बता रही है कि कंपनी कहीं ना कहीं एक अच्छी कंपनी के तौर पे आपको मार्केट में काम करती हुई नजर आ रही है।
या अगर हम लोग रिटर्न के ऊपर जैसा हमने नज़र डाला था या इसके वैल्यूएशन देखे थे या फिर हमने अभी रिजल्ट देखे हैं जो ईयर ऑन ईयर बेसिस के, तो इन सारी चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखते हैं तो काफ़ी बेहतरीन आपको यहाँ पे चीज़ें समझ आ रही होगी। नेक्स्ट बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर, तो प्रमोटर्स के पास ऑब्वियसली आपको सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद जो पब्लिक है उनके पास 20% के आसपास होल्डिंग है। F I S and D I S के पास ऑलमोस्ट 1% के आसपास का डिफरेंस है, जहां पे आपके डी I S के पास 7% और एफ I S के पास 6% के आसपास की होल्डिंग देखने को मिली है। प्रमोटर्स प्लेजिंग की बात करेंगे तो प्रमोटर्स के ऊपर किसी भी तरह की कोई प्लेजिंग नज़र नहीं आई है, जो कि एक और अच्छी चीज़ इस कंपनी के साथ जुड़ती हुई दिख रही है। साथ ही आपको खुद से भी रिसर्च और एनालिसिस करना है इसके चार्ट के ऊपर, और अगर आपको समझ नहीं आता है या स्टिल कोई डाउट है आपको तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं, कोशिश करेंगे जल्द से जल्द रिप्लाई बैक करने की। देखते हैं डी I S के अंदर भी कौन-कौन से म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो ये रहे आपके चार म्यूचुअल फंड, जहां पे S B I Magnum mid cap है 2.90% के आसपास इन्वेस्टमेंट करते हुए। महिंद्रा की बात करें तो महिंद्रा के मैन्यू लाइफ मिड कैप है जो यहाँ पे 2.78% के आसपास इन्वेस्टमेंट करते हुए दिखे हैं। टाटा मिड कैप ग्रोथ की बात करें 1.68% इन्वेस्टमेंट और H D F C retirement saving fund की तरफ से 1.58% के आसपास इन्वेस्टमेंट है। तो आई थिंक हमने वीडियो में काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। स्टिल आपको डाउट है तो हमने जैसा कि कहा है आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज डाल सकते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.